Hello everyone, इस वीडियो लेक्चर में P P S C Punjab Public Service Commission के थ्रू जो रिटन टेस्ट हुआ है असिस्टेंट डिस्ट्रिक्ट अटार्नी का, उसके एमसीक्यूज डिस्कस करेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो लेक्चर है, एंड तक लाजमी देखिएगा। पेपर की बात करें तो इसमें मैक्सिमम मार्क्स सौ थे और जो टाइमिंग था वो तीन घंटे का था। फर्स्ट क्वेश्चन कुछ इस तरह से था उसमें कि शॉर्ट नोट्स लिखने थे इंफॉर्मेशन और कंप्यूटर टेक्नोलॉजी के रिलेटेड, और इसमें पांच जो है ये क्वेश्चंस दिए गए थे, इनके शॉर्ट आंसर शॉर्ट नोट्स लिखने थे और इसके जो है टोटल पच्चीस मार्क्स थे। इसमें interface engine, cache memory, artificial intelligence, multitasking और कंप्यूटर के रिलेटेड जो है वो शॉर्ट नोट्स लिखने थे। क्वेश्चन नंबर टू था कि discuss basics of pleadings, its types and procedure of amendment. So ये इसके भी पच्चीस मार्क्स थे, या ये लिखना था या फिर draft an agreement to sell in specific terms with regard to an urban residential accommodation. और क्वेश्चन नंबर थ्री था कि अवेस की ज़मीन तहसील समंदरी में है और अदनान की ज़मीन तहसील फैसलाबाद में है, जबकि दोनों की रिहाइशगाह तहसील नांदलियाना नवाला ज़िला फैसलाबाद में है। दोनों अपनी ज़मीन का बाहिमा तबादला करना चाहते हैं। तबादला नामा तहरीर करें और बताएं कि ये कहाँ रजिस्टर होगा, या फिर वक्फनामा के लवाज़मात बताएं और वक्फनामा तहरीर करें। तो ये क्वेश्चन थे तीन। जो चौथे जो था क्वेश्चन था उसमें पच्चीस एमसीक्यूज थे और वो पच्चीस के पच्चीस एमसीक्यूज जो थे वो इंग्लिश में ही थे। हम सिंस एमसीक्यूज पर काम करते हैं तो हम एमसीक्यूज ही डिस्कस करेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन जो एमसीक्यूज का था वो ये था, वन who hates Mankind, यानी कि ऐसा शख्स जो इंसानियत से नफरत करे, इंसानों पर भरोसा ना करे, बिलीव ना करे, उसे मिसंथ्रोपी कहा जाता है। मिसंथ्रोपी का मतलब है इंसानों पर एतमाद ना करने वाले को मिसंथ्रोपी कहा जाता है। एक इंग्लिश का इडियम दिया गया था in hot water. In hot water का मतलब होता है to face criticism or trouble, मुश्किल में होना या फिर तनकीद का सामना करना, उसको कहते हैं in hot water. Sara is in hot water because she failed a test. सारा ने कोई इम्तिहान पास नहीं किया, फेल हो गई, तो वो अब जो है ना हॉट वाटर में है, यानी कि क्रिटिसिज्म फेस फेस कर रही है या फिर ट्रबल में है, मुश्किल में है। A person who opposed war and violence, यानी कि ऐसा शख्स जो वॉर के खिलाफ हो, जंग और तशद्दुद के खिलाफ हो, उसको पेसिफिस्ट कहा जाता है। पेसिफिस्ट इसका करेक्ट आंसर है। पेसिफिस्ट का मतलब होता है अमन का हामी शख्स, अमन पसंद शख्स को पेसिफिस्ट कहा जाता है। चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। इस तरह की वीडियोस हम डेली बेसिस पे बनाते हैं। You must get rid dash unnecessary things. You must get rid of. Get rid of ये एक जो है फ्रेज है इंग्लिश का, जिसका मतलब होता है किसी चीज से छुटकारा पाना, किसी चीज को डिस्पोज ऑफ करना, किसी चीज से जो है निजात पाना, उसको गेट रिड ऑफ कहते हैं। और ये सिंगल एफ इसमें आएगा, get rid of.
His father passed dash last night. His father passed away last night. Pass away एक फ्रेज है, फ्रेजल वर्ब है, जिसका मतलब होता है टू डाई, फौत हो जाना, उसको पास अवे कहते हैं। जैसे अल्लामा इकबाल नाइनटीन थर्टी एट में इंतकाल कर गए, फौत हो गए, तो आप कह सकते हैं Allama Iqbal passed away in nineteen thirty eight. Bacon had thirst for knowledge. Bacon had thirst for knowledge. At a pinch, ये भी इंग्लिश का इडियम है और इसका मतलब होता है in case of emergency. At के at a pinch means in case of emergency. A person who loves books, यानी कि ऐसा शख्स जो किताबों से प्यार करे उसको जो है वो बिब्लियोफाइल कहा जाता है। बिब्लियोफाइल ऐसा शख्स जो किताबों से प्यार करे, किताबें बहुत ज़्यादा पढ़े, किताबों की तारीफ करे, किताबों को इकट्ठा करे, उसको बिब्लियोफाइल कहा जाता है। The lion ran dash the deer and tore it into pieces. So the lion ran into the deer and tore it into pieces. So यही इसका करेक्ट आंसर है। We entered into an agreement. Enter into an agreement का मतलब होता है रजामंद हो जाना, जो है वो राजी हो जाना, एग्रीमेंट पे पहुंच जाना, कॉन्ट्रैक्ट पे पहुंच जाना। So enter into an agreement correct जो है वो फ्रेज है। He was destined for the bar. He was destined for the bar इसका करेक्ट आंसर है। I differ dash on this issue. तो यहाँ जो है ना यू भी यूज होगा। I differ with you on this issue. I differ with I differ with you on issue on this issue, यानी कि इस मामले पर मैं आपसे जो है वो मुत्तफिक नहीं हूँ, मैं आपकी मुखालफत करूँगा, मैं आपसे एग्री नहीं करूँगा। So I differ with you इसका करेक्ट आंसर है। Work hard lest you should fail. Lest एक ऐसा कंजंक्शन है जिसके बाद हमेशा जो है वो शुड का यूज किया जाता है। Work hard lest you should fail, यानी कि मेहनत करें ऐसा ना हो कि आप फेल हो जाए। या फिर इसका ये भी मीनिंग हो सकता है कि मेहनत करो, खुदा ना खास्ता ऐसा ना हो कि आप फेल हो जाएं। सो लीस्ट का मतलब क्या होता है कि कहीं ऐसा ना हो या फिर खुदा ना खास्ता, जिसको हम भी कहते हैं। सेंटेंस करेक्शन का एक क्वेश्चन था, वो सेंटेंस इस तरह से करेक्ट होगा, he orders me as if as if I were his brother. ये जो है इसका करेक्ट आंसर। आई के बाद हम वर भी यूज कर सकते हैं। जब आप वाज यूज करते हैं तो वो रियल सिचुएशन होता है, जब आप वर यूज करते हैं तो वो रियल सिचुएशन नहीं होता। सो मतलब ऐसे मतलब जैसे if I were cook I would I would I would जो है ना, आप कोई भी सेंटेंस बना सकते हैं। If I were a cook I would I would cook delicious meal, इस तरह भी आप सेंटेंस बना सकते हैं। अगर मैं कोई बावर्ची होता या होती तो फिर मैं इस तरह के खाने बना सकता। तो जो रियल सिचुएशन ना हो तो वहाँ हम आई के साथ वर भी यूज़ कर सकते हैं। अगर मैं मेरे पास पैसे होते तो मैं ये कार खरीदता। If I had money या if I were rich, अगर मैं अमीर होता, if I were rich I would buy this car. So इस तरह से आप जो है ना आई के साथ वर का भी यूज़ कर सकते हैं। एक दूसरा सेंटेंस दिया हुआ था सेंटेंस करेक्शन तक का, वो इस तरह से था, the sun rises in the east, सूरज मशरिक से तुलू होता है। तो सन से पहले, सन एक यूनिक वर्ड है, यूनिक वर्ड जैसे the sun, the moon, the earth, दो यूनिक वर्ड्स होते हैं उनसे पहले हम आर्टिकल the का यूज करते हैं। और अर्थ भी इस तरह एक जो है ना यूनिक वर्ड है, इससे पहले भी हम द का यूज करेंगे। और इनसे पहले कुछ जो है स्टूडेंट्स फ्रॉम यूज करते हैं, the sun rises from the east, ये भी इनकरेक्ट है। सो करेक्ट और बेस्ट जो सेंटेंस है वो है the sun rises in the east, सूरज मशरिक से तुलू होता है। आउटरेजियस का सिनोनिम पूछा गया था, आउटरेजियस का सिनोनिम है शॉकिंग। आउटरेजियस का मतलब होता है नाशाइस्ता। फेलिसिटी का मीनिंग पूछा गया, फेलिसिटी का मीनिंग है हैप्पीनेस यानी कि खुशी, फेलिसिटी को मतलब है खुशी। The condition of being unable to create a piece of written work because something in your mind prevents you from doing it. Writer's block इसका करेक्ट आंसर है, राइटर्स ब्लॉक। और जो क्वेश्चंस रह गए हैं वो आप test point dot P K website visit करके देख सकते हैं, बहुत ही अच्छी वेबसाइट है, यहाँ आप अपना टेस्ट भी ले सकते हैं, पी डी एफ भी डाउनलोड कर सकते हैं, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन मौजूद है। व्हाट्सएप पर फॉलो करने के लिए ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है zero three zero eight two five double three triple zero. इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।